Madhya Pradesh में दो चरण के चुनाव पूरे हो चुके हैं। इस वक्त congress के प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari जी के साथ इस वक्त हम मौजूद हैं, सीधा उन्हीं से बात करेंगे। bjp कह रही है इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गारंटी चलने वाली है। congress का जो घोषणा पत्र है वो पूरी तरीके से झूठा है, देश को बांटने वाला है, देश को गुमराह करने वाला है।
भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी के झूठ देश ने आज से नहीं देखे। मैं देशवासियों को और खासकर प्रदेशवासियों को बताना चाहता हूं कि 2014 में नरेंद्र मोदी जी ने क्या-क्या कहा। उन्होंने रोजगार की बात की, देश का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा बेरोजगार देश हमारा बना। उन्होंने महंगाई की बात की, पाकिस्तान बांग्लादेश से ज़्यादा महंगाई है यहाँ। उन्होंने किसानों की आय दुगनी की बात की थी, ज़्यादा किसानों की आत्महत्या दुगनी हो गई, लागत बढ़ गई, डबल टिबल चबल हो गई। उन्होंने काले धन की बात की, पंद्रह पंद्रह लाख की बात की, जो बोला झूठ बोला। अभी गारंटी थी तो इकतीस सौ के दाम की, सत्ताईस सौ के दाम की, तीन हजार बहनों की, चार सौ पचास के गैस सिलेंडर की। इनका नाता पुराना है झूठ से, आज से नहीं है। आप देखो कि ये जब भी बात करते हैं तो ये कहते हैं कि मोदी जी से को लेकर पूत के पांव पालने दिखे थे इनके। पहले इनकी बात निकली, बड़नगर में चाय बेचता था, जिस स्टेशन पे चाय ही नहीं थी, स्टेशन ही नहीं थी, वहाँ चाय बेचते थे। ये झूठ इनका और झूठ का चोली दामन का साथ है। ये कहते हैं मगर मगरमच्छ को बच्चा था जब मैं निकाल के लेके आ गया, ये सच था झूठ था? ये bjp के लोगों का और झूठ का कैसा निष्ठा है। एनसीसी कैंडिडेट थे, पढ़े ही नहीं, आठवीं तक भी नहीं गए। मेरा बचपन तो ऐसे ही गया, मैंने तो बिना स्कूल से ही शिक्षा की, फिर एनसीसी कैंडिडेट भी हो गए। फिर आप इनको देखो कि बांग्लादेश की आज़ादी का युद्ध भी मैंने लड़ा, मतलब उसमें भी मेरा योगदान था। अब आप देखो कि क्या इधर गरीब थे, घर में माताजी बर्तन मांज के उनको पढ़ाती थी और ये राफेल टावर के नीचे फोटो भी खिंचवाते थे अमेरिका में जाके। मतलब कितना सहयोग है, मैं समझ नहीं पाया आज तक कि जो कॉलेज से पढ़ाई की वो विवादित, आज तक डिग्री के लिए लड़ा, लड़ाई चल रही है। हिमाचल में हमने अज्ञातवास भोगा, हिमालय में अज्ञातवास, किस बात का अज्ञातवास भोगा? मतलब मोदी जी और झूठ एक दूसरे के चोली दामन का साथ है। आपको बताना पड़ेगा ना कि 10 साल में आपने देश को क्या दिया। अरे आपने काम किया तो फिर बेरोजगारी क्यों है, भ्रष्टाचार क्यों है, करप्शन क्यों है, क्यों चोर जितने भी थे आपके बॉन्ड में पैसा दे दिया, जो जितने ठेके दिए उनने बॉन्ड में पैसा दे दिया। किन लोग, वो कौन लोग थे जो आपको फ्री फंड के बॉन्ड फेंक गए और आपने कैश करा लिए। कोविड में पूनावाला से आपने पैसे ले लिए, आर्थिक 50 करोड़ रुपया, छोटा मोटी राशि भी नहीं। जितना करप्शन कानूनी नरेंद्र मोदी ने किया, भारतीय जनता पार्टी विश्व में किसी ने नहीं किया। विश्व में कोई एक भी ऐसी सरकार नहीं बनी आज तक जिसने पाकिस्तान से ज्यादा आर्थिक करप्शन अगर किसी पार्टी ने किया सत्ताधारी, तो वो है भारतीय जनता पार्टी।
आरक्षण को लेकर कह रहे हैं कि congress गुमराह कर रही है, 370 इन्होंने लगाया, हमने हटाया, राम मंदिर हमने बनाया, इन्होंने विरोध किया, बोले हमारा संकल्प पत्र है, उनका घोषणा पत्र है।
ये सब बातों का कोई मतलब नहीं है। आप ये बताओ, राम के भक्त के बेटे को बेरोजगार क्यों है? उसका बेटा नशा क्यों करता है? उसके घर में महंगाई की यातना क्यों है? आपको बताना पड़ेगा ना, इस किसान आत्महत्या क्यों कर रहा है? डबल इनकम का क्या हुआ? क्या ये बातें क्या होती है बिना काम से जो बात जिसका कोई लेना न देना भारतवर्ष की आम जनता से, उनके घर के जीवन स्तर से, उन बातों पे क्या बात करना।
amit shah जी Madhya Pradesh दौरे पर हैं, digvijay singh जी को उन्होंने कहा है कि आशिक का जनाजा है, जरा धूमधाम से निकालें।
नहीं, मैं इस तरह की भाषा अगर कोई व्यक्ति बोलता है, यानी ये रावण जैसी भाषा है, और मैं समझता हूं कि ऐसी रावण जैसी भाषा का कोई भी उत्तर देना भी उचित नहीं समझता हूं। पर इतना जरूर कहना चाहता हूं उनसे कि अगर वो झूठ के जनाजे को शिद्दत से ढो रहे हैं, amit shah जी झूठ के जनाजे को शिद्दत से ढो रहे हैं, लोकतंत्र की हत्या कर सच में रो रहे हैं, कैसी बातें हैं
bjp कह रही है कि kamal nath जी जय जय सियाराम के नारे लगाते हैं, उनके बड़े नेता राम का विरोध करते हैं, एक मत नहीं है।
ये सब गुमराह करने वाली बातें हैं। हम सब ये राम भगवान मंदिर 370 ये अपनी जगह हो सकती है। ये रोजगार से लेके महंगाई तक, बेरोजगारी से लेके यातना तक, ये जो घर घर में एग्जाम्स की एक एक घर में यातना है उसके तक, इन बातों का उत्तर दो भैया। क्यों डॉलर पिचासी रुपए का हो गया? क्यों देश का अंतर्राष्ट्रीय आपका जो कर्जा है वो 250 लाख करोड़ हो गया? क्या कारण है? इनका तो उत्तर दो ना। इन पे तो बात करते नहीं है, अब भविष्य में क्या करेंगे उसकी बात करते नहीं है। congress पार्टी ने कहा कि हम हर घर को पक्की नौकरी एक बच्चे को देंगे, 30 लाख नौकरियां। क्या गुनाह कर दिया? पाप कर रही है पार्टी। वो कहती है आर्थिक असमानता हो गई, 10% लोगों के पास 90% संपत्ति, अडानी अंबानी की इतनी संपत्ति क्यों बढ़ गई और आम आदमी ऐसा गरीब क्यों हो गया? क्या कारण है? 16 लाख करोड़ इनने पहले 25 उद्योगपतियों के माफ कर दिए, किसानों के क्यों नहीं किए? अरे क्या कारण है भैया कि इस देश में दुनिया भर में नरेंद्र मोदी और भारतवर्ष की अब क्रिटिसिज्म होने लगी। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का जो सम्मान था, धीरे धीरे उसकी जो लोकतंत्र की ख्याति थी, उसकी ताकत थी, वो कमजोर होने लगी। ये सवाल देश के सामने है, उस पर उत्तर 10 साल में इनको देने पड़ेंगे। अगर दो चरण के मतदान का प्रतिशत देखो तो गुम निराश हुई है देश की जनता नरेंद्र मोदी से। और दूसरी बात, जो दो चरण, एक चरण के बाद नरेंद्र मोदी सबका साथ सबका विकास, मोदी परिवार 140 करोड़, ये भूल गए। नफरत और घृणा के बीच फिर ढोने लगे। ये क्या एहसास कराता है? ये एहसास कराता है गठबंधन की सरकार आने वाली है और मोदी जी जाने वाले हैं।
महिलाओं का 11 प्रतिशत वोट प्रतिशत घट गया, आठ प्रतिशत ओवरऑल अगर दो चरणों की हम बात करते हैं, क्या कारण लगता है?
क्यों देना क्यों देना चाहिए महिलाओं ने वोट? तीन हजार रुपए का इनने कहा था, नहीं दिए, धोखा दिया ना शिवराज जी ने, मोदी गारंटी ने, तो वो धोखे का असर है।
आपको लगता है इसलिए महिलाएं वोट नहीं देंगी?
क्यों देंगी? देना भी नहीं चाहिए मैं नरेंद्र मोदी को।
bjp कह रही है कि उनतीस सीट तो हम जीत चुके हैं, लेकिन अब जो तैयारी चल रही है रिकॉर्ड बनाने के लिए, हर एक सीट पर बड़ा रिकॉर्ड बनाना है।
रावण है वो, जो बोल देते हैं वो होता है। रावण भी ऐसे ही बोलते थे, मैं अमृत है मेरे पेट में, शिव भगवान का आशीर्वाद है, सोने की मेरी लंका है, सीता का हरण कर लिया। वनवासी राम ने, भगवान आदिवासी राम ने उनका वध कर दिया। ये जितना अहंकार बढ़ेगा उतनी इनकी इनकी हार निश्चित होगी।
एक आखिरी सवाल, नक्सलवाद और आतंकवाद, इस मुद्दे पर भी amit shah congress पर जमकर निशाना साध रहे हैं।
ये नौकरी देना, बहन को आठ हजार पाँच सौ देना, युवा को आठ हजार पाँच सौ मंथली देना, किसानों का कर्ज माफ करना, किसानों का का बीमा निर्धारण करना, किसानों की एमएसपी की गारंटी देना, श्रमिकों को चार सौ रुपये की गारंटी देना, ये वो जो समझे इसको वो समझे करेंगे, ये हमारा दृढ़ निश्चय है। amit shah जी मगरमच्छ के आंसू कितने भी रोए, पर बताना पड़ेगा पुलवामा के शहीदों के मंगलसूत्र का क्या हुआ। गृह मंत्री है वो इस प्रदेश के, उनको ये बताना पड़ेगा कि Madhya Pradesh में एनसीआरबी के आपके आंकड़े बताते सबसे ज्यादा क्राइम आदिवासियों पे होता है। बताना पड़ेगा दो लाख बहनें तीन साल में गायब हो गई, कहाँ गई वो। बताना पड़ेगा करप्शन में जो शिवराज सिंह चौहान और उनके दो सौ पैंसठ अधिकारी bjp के नेताओं पर करप्शन के चार्जेस है वो चल क्यों नहीं रहे। बताना पड़ेगा पर्ची का मुख्यमंत्री जब से आया है सिर्फ शराब माफिया, भू माफिया और शिक्षा माफिया को संरक्षण दे रहा है, बताना पड़ेगा।
सत्रह साल की प्रदेश की बेटी ने आत्महत्या कर लिया, उसने कहा कि मेरी मौत की जिम्मेदार पुलिस और ये शराब है।
तो ये प्रदेश के गृह मंत्री और देश के गृह मंत्री दोनों को शर्म आती है ये बात, जो एक जवान सत्रह साल की बेटी उसने आत्महत्या करते हुए कहा कि मेरे मेरी मौत की जिम्मेदार ये शराब है, शराब नीति है, शराब की व्यवस्था है। ये क्यों हो रहा है? ये ये इनके कुकर्मों का ही नतीजा है कि वो मेरी बहन, मेरी बेटी भुगत रही है।
bjp कह रही है कि आप प्रदेश अध्यक्ष हैं और आपके गृह क्षेत्र में आठ लाख से ज्यादा वोटों से जीतने जा रहे हैं।
ये भारतीय जनता पार्टी क्या कह रही है क्या नहीं कह रही है, पर प्रदेश में वो congress पंद्रह से ज्यादा सीट लाएगी।
हमारे साथ थे प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari, जिन्होंने बड़ा दावा किया है कि पंद्रह सौ पंद्रह से ज्यादा सीटें congress जीत रही है। वीडियो जर्नलिस्ट डगलस साथ मिथिलेश गुप्ता, News18 इंदौर।